हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। पुरस्कार और सम्मानों की श्रृंखला में आज हम बात करने वाले हैं राष्ट्रीय मैथिलीशरण सम्मान के बारे में। तो उससे जानने से पूर्व हम मैथिलीशरण गुप्त जी के बारे में कुछ जान लेते हैं। अब मैथिलीशरण गुप्त थे, वो हमारे हिंदी साहित्य के खड़ी बोली के क्या थे? प्रथम कवि माने जाते हैं। किसके? हिंदी साहित्य के, और उसमें खड़ी बोली के। और इनकी सबसे महत्वपूर्ण और प्रसिद्ध रचना कौन सी है? भारत भारती, जिसका प्रयोग हमारे स्वतंत्रता आंदोलन में भी हुआ और यह बहुत प्रभावशाली सिद्ध हुई। इसका प्रकाशन कब हुआ था? 1912 में, और अपडेटेड वर्जन कब आया था? 1914 में। और इसे क्या कहा जाता है? राष्ट्रकाव्य भी कहा जाता है। अब इसे राष्ट्रकाव्य क्यों कहा जाता है? क्योंकि मैथिलीशरण गुप्त जी को राष्ट्रकवि कहा जाता है। और यह राष्ट्रकवि की पदवी किसने दी थी? राष्ट्रकवि की पदवी दी थी गांधी जी ने। तो ये थे हमारे मैथिलीशरण गुप्त। अब देख लेते हैं इनका जन्म कब हुआ था? 3 अगस्त 1986 को। कहाँ? उत्तर प्रदेश में, चिरान गांव, उत्तर प्रदेश में। अब देखिए ये जन्म क्यों बता, जन्म इसलिए बताया गया क्योंकि प्रत्येक वर्ष 3 अगस्त को हम क्या बनाते हैं? कवि दिवस मनाते हैं। तो यह भी एक याद रखने योग्य बात है। कवि दिवस कब मनाया जाता है? 3 अगस्त को प्रत्येक वर्ष। तो इस तरह हमारे मैथिलीशरण गुप्त के जीवन परिचय के बारे में हमने जाना। अब देखिए, अब हम पढ़ते हैं सम्मान के बारे में। तो यह सम्मान किसके द्वारा दिया जाता है? संस्कृति विभाग मध्यप्रदेश द्वारा इसकी स्थापना की गई। मध्यप्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा कब की गई? 1987 में। 1987 में कई करी गई। देखो संस्कृति विभाग यह हो गया, इसको मिटा देते हैं। सम्मान की बात करते हैं तो यह किसके द्वारा दिया जाता है? संस्कृति विभाग मध्यप्रदेश के। मध्यप्रदेश के कब हुई इसकी स्थापना? 1986 में, 87 में। इसे किसे दिया जाता है? हिंदी साहित्यकारों को।
इसकी राशि कितनी है? दो लाख रुपए, जो कि पूर्व में कितनी थी? एक लाख रुपए। और कब तक एक लाख रुपए थी? दो हज़ार छः सात तक। अब यह किस क्षेत्र में दिया जाता है? हिंदी साहित्य में रचनात्मक कार्य हेतु। हिंदी साहित्य में जो भी उत्कृष्ट या शेर का शेष कार्य करता है उसे यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। अब देख लेते हैं, दो लाख के साथ प्रशस्ति पट्टिका भी दी जाती है और नगद राशि दी जाती है। अब देखिए, प्रथम कब दिया गया था? प्रथम स्थापना सत्यासी में हुई, मतलब अट्ठासी में दिया जाएगा किसको? शमशेर बहादुर सिंह को दिया गया था। किसको? शमशेर बहादुर सिंह। और प्रथम महिला कौन थी इसे पाने वाली? तो वो थी कृष्णा सोबती। कौन थी? कृष्णा सोबती थी। इसे अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसे मिटा देता हूँ। प्रथम महिला थी कृष्णा सोबती। अब देखिए, अब ये हमने जान लिया कि किसके द्वारा दिया जाता है, इसकी स्थापना कब हुई, किन्हें दिया जाता है, कितनी राशि प्रदान की जाती है, किस क्षेत्र में दिया जाता है, प्रथम किसे दिया गया और प्रथम महिला कौन थी इस पुरस्कार को पाने वाली। अब देखिए, इसमें तीन शर्तें होती हैं। अब वो शर्तें कौन कौन सी होती हैं? इसमें तीन शर्तें होती हैं। देखिए, प्रथम शर्त यह होती है कि ये संपूर्ण कृतित्व पे दिया जाता है, संपूर्ण कार्य या समग्र कार्य जो किया है जीवन में उस पे दी जाती है। दूसरा, वह कार्य कैसा होना चाहिए? सृजनात्मक होना चाहिए। सृजनात्मक मतलब क्रिएटिव। कोई भी शोध कार्य या एक अकादमी पे नहीं दिया जाएगा कि आपने पीएचडी करें, इस पर नहीं दिया जाएगा, सृजनात्मक होना चाहिए कार्य। और तीसरा है कि जिस टाइम यह पुरस्कार प्रदान किया जा रहा है उस टाइम इस फील्ड में या इस क्षेत्र में जिसे भी दिया जा रहा है वह सक्रिय होना चाहिए। ये तीन शर्तें होती हैं। ये तीन शर्तें देख ली हमने, संपूर्ण कार्य पर सृजनात्मक और सक्रिय, यह तीनों होना चाहिए। उसके बाद इसे भी शून्य घोषित कर दिया गया। कब शून्य घोषित किया गया? 2010-11 व 2011-12 में इसे शून्य घोषित कर दिया गया। इसके बाद अब हम देखते हैं कि वर्तमान वर्तमान में किसे दिया गया, जो कि सबसे अधिक चांस है यह क्वेश्चन आने के। तो वर्तमान में किसे दिया गया था? 2017-18 के लिए राजेश जोशी।
और 2018-19 के लिए किसे गया? मंजूर एहतेशाम। और ये बात ध्यान दीजिए, ये दोनों भोपाल के थे। 2017-18 के लिए कैसे? राजेश जोशी और 18-19 के लिए मंजूर एहतेशाम को दिया गया, जो कि दोनों ही की दोनों भोपाल के हैं। तो इस तरह हमारा मैथिलीशरण गुप्त सम्मान समाप्त होता है। एक बार पुनः देख लेते हैं। यह किसके द्वारा दिया जाता है? संस्कृति विभाग मध्य प्रदेश शासन के। किसको? हिंदी साहित्यकारों को। स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सत्तासी में। राशि क्या है? 2 लाख रुपए। पूर्व में कितनी थी? 1 लाख रुपए। भेंट, नकद राशि व प्रस्तुति पट्टिका है। क्षेत्र हिंदी साहित्य के क्षेत्र में रचनात्मक कार्य के लिए। प्रथम सत्यासी अट्ठासी में शमशेर बहादुर सिंह। और प्रथम महिला पाने वाली कौन थी? वो थी कृष्णा सोबती। और उन्हें कब दिया गया था? उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में दिया गया था। ये बात ध्यान रखें। उसके बाद इसे शून्य कब घोषित कर दिया गया? 2011 और दो हज़ार दस ग्यारह और ग्यारह बारह में। उसके बाद यह वर्तमान में किसे मिला है? वर्तमान में मिले हैं राजेश जोशी और मंजूर एहतेशाम को, जो कि दोनों भोपाल के हैं। इस तरह हमारा मैथिलीशरण गुप्त सम्मान समाप्त होता है। धन्यवाद। अगले लेक्चर में मिलते हैं एक नए सम्मान के साथ।